हेलो फ्रेंड, मैं हूं राजू रंजन पटेल और आप देख रहे हैं Pharma Expert चैनल। फ्रेंड, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। आज का मेरा टॉपिक है pharma interview importance based on USFDA। आज हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे वो हमारा टॉपिक होगा Cleaning validation guidelines. फ्रेंड्स, अक्सर हम लोग ये चीज़ें फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में ये चीज़ें देखते हैं, Cleaning validation. तो फ्रेंड्स, कौन से ऐसे गाइडलाइंस है जिसमें हमारा Cleaning validation मेंशन है और उस गाइडलाइंस में क्या-क्या चीज़ें मेंशन है जो हम Cleaning validation के टाइम में करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम पूरे डिटेल्स में डिस्कस करेंगे Cleaning validation guidelines जो कि यूएसएफडीए गाइडलाइंस के ऊपर बेस्ड है। जो गाइडलाइंस है वो हमारा गाइडलाइन है 21 CFR 211.67। इस गाइडलाइंस के अंदर क्या-क्या चीज़ें मेंशन है आज उसके बारे में पूरे डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स, ये इस गाइडलाइंस को पढ़ने से पहले हम कुछ चीज़ें हैं जो कि ऊपर मेंशन है। कोड ऑफ फेडरल रेगुलेशन, जिसको हम फ्रेंड्स सी एफ आर बोलते हैं। सी से होता है कोड, एफ से होता है फेडरल एंड are से होता है रेगुलेशंस, जिसमें टाइटल 21 वॉल्यूम 4 revised as of April 1 2021। तो फ्रेंड्स, ये हमारा लेटेस्ट जो रिवीजन है जो 21 CFR 211.67 में मेंशन है, आज उसके बारे में डिस्कस करेंगे। टाइटल 21 फ्रेंड्स, जो सी एफ आर के पहले 21 लिखा होता है वो बेसिकली डेडिकेटेड होता है code food and drug. Chapter one, chapter 1 में friends food and drug administration से रिलेटेड चीज़ें मेंशन की हुई है। Department of health and human service, sub chapter C जिसके बारे में ड्रग्स एंड जनरल। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कि पार्ट 211, यानी अगर हम बात करते हैं 21 CFR 211 की, तो फ्रेंड्स 211 पार्ट 211 में current good manufacturing practices for finished pharmaceuticals, इसके बारे में डिस्कस किया हुआ है। फ्रेंड्स, ये अक्सर इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि 21 CFR 211 में क्या चीज़ें मेंशन है, 21 CFR 210 में क्या चीज़ें मेंशन है। तो आज हम फ्रेंड्स जो डिस्कस करेंगे 21 CFR part 211 इसके बारे में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, इसका सब पार्ट डी है जिसमें इक्विपमेंट जो इक्विपमेंट हम फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज करते हैं उससे रिलेटेड डिस्कशन है। नेक्स्ट है सेक्शन 21 211.67 जिसमें friends equipment cleaning and maintenance ये टॉपिक डिस्कस किया हुआ है। अगर हम बात करते हैं 21 CFR 211.67 तो ये हमारा होता है इक्विपमेंट क्लीनिंग एंड मेंटेनेंस। तो फ्रेंड्स, इसमें क्या-क्या चीज़ें मेंशन की हुई है, किस तरीके से हम क्लीनिंग करते हैं, क्या प्रोसीजर होता है और कैसे इसको हमको रिकॉर्ड रखना है, इस चीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं।
तो इक्विपमेंट फ्रेंड्स, इसके अंदर जो चीज़ें मेंशन है वो है हमारा है equipment and utensil shall be cleaned, maintained and appropriate for the nature of drug, sanitized and sterilized at appropriate interval to prevent malfunctions or contamination that would alter the safety, identity, strength, quality, purity of the drug products beyond the official or other establishment requirement. यानी फ्रेंड्स कहने का मतलब यह है कि जिस यूटेंसिल का हम फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज करते हैं ड्रग मैन्युफैक्चरिंग के लिए, उसकी क्लीनिंग होनी चाहिए, मेंटेनेंस होनी चाहिए, time to time friends drug के नेचर के अकॉर्डिंग उसकी सैनिटाइजेशन और स्टेरिलाइजेशन भी होनी चाहिए। फ्रेंड्स ये इसलिए होनी चाहिए कि हमारा जो माल फंक्शनिंग है या किसी तरह की क्रॉस कंटामिनेशन ना हो जो कि सेफ्टी, आइडेंटिटी और स्ट्रेंथ और प्योरिटी को अल्टर करे ड्रग की। तो फ्रेंड्स इस चीज़ से हम बचने के लिए हमें टाइम टू टाइम इक्विपमेंट की क्लीनिंग, मेंटेनेंस, सैनिटाइजेशन, स्टेरिलाइजेशन करनी चाहिए ताकि वो हमारा ड्रग की प्योरिटी को, क्वालिटी को बनाए रखे। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कि written procedure shall be established and followed for cleaning and maintenance of equipment. यानी कहने का मतलब यह है फ्रेंड्स कि हमें एक रिटन प्रोसीजर होनी चाहिए जिसके हम, जिसको हम लोग बोलते हैं एसओपी, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर। यानी किसी भी इक्विपमेंट के क्लीनिंग और उसके मेंटेनेंस के लिए हमें एक एसओपी होनी चाहिए जिसके अकॉर्डिंग हमारा कोई भी पर्सन क्लीनिंग कर सके, उस इक्विपमेंट का यूटिलाइजेशन कर सके, including utensil used in the man-, uh, manufacturing, processing, packaging or holding of drug products. These procedures shall include but not necessarily limited to the following. Assignment of responsibility for cleaning and maintenance equipment. यानी फ्रेंड्स कहने का मतलब यह है कि क्लीनिंग और मेंटेनेंस के लिए एक असाइनमेंट होनी चाहिए, रिस्पॉन्सिबल, रिस्पॉन्सिबल पर्सन हो उस क्लीनिंग और मेंटेनेंस की। नेक्स्ट है कि maintenance and cleaning schedule including where appropriate sanitization schedule. यानी फ्रेंड्स जो हमारा रिटर्न प्रोसीजर होनी चाहिए, जो एसओपी हो, उसमें हमारा ये मेंशन हो कि हम किसी भी इक्विपमेंट की क्लीनिंग शेड्यूल वाइज कैसे करते हैं। जैसे आप ए टाइप, बी टाइप या जनरल क्लीनिंग करते हैं या यूज बिफोर, अगर किसी भी इक्विपमेंट की क्लीनिंग यूज करना है तो उससे पहले हमें क्लीनिंग करना होता है। ये चीज़ें उस रिटर्न प्रोसीजर में मेंशन होनी चाहिए। नेक्स्ट है a description in sufficient details of the method, equipment and material used in cleaning and maintenance operation. यानी फ्रेंड्स कहने का मतलब है कि उस रिटर्न प्रोसीजर में ये भी डिस्क्राइब होनी चाहिए कि हम कौन से मेथड यूज करते हैं इक्विपमेंट के क्लीनिंग में, कौन सा रिएजेंट यूज करते हैं क्लीनिंग के लिए और कैसे उसका मेंटेनेंस करते हैं, ये सारी चीज़ें उसमें मेंशन होनी चाहिए। And the method of disassembling and reassembling equipment as necessary to ensure proper cleaning and maintenance. यानी फ्रेंड्स कहने का मतलब है कि प्रॉपर क्लीनिंग और मेंटेनेंस को एश्योर करने के लिए हमें किसी भी इक्विपमेंट के डिसअसेंबलिंग मतलब खोलने और उसको रीअसेंबलिंग करने का प्रोसीजर भी मेंशन होना चाहिए वो रिटर्न प्रोसीजर में।
नेक्स्ट है रिमूवल और obliteration of previous batch identification. Next है friends protection of clean equipment from contamination prior to use, यानी यूज करने से पहले हमारे। नेक्स्ट है inspection of equipment for cleanliness immediately before use. Record shall be kept of maintenance, cleaning, sanitization and inspection as specified in 211.180 and 211.182। यानी फ्रेंड्स कहने का मतलब यह है जिस इक्विपमेंट को हम यूज करते हैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर उसके मेंटेनेंस, क्लीनिंग, सैनिटाइजेशन और इंस्पेक्शन के लिए एक रिकॉर्ड होनी चाहिए, एक यूटिलाइजेशन लॉगबुक होनी चाहिए जिसमें पूरा ये डिटेल्स मेंशन हो कि हम उस इक्विपमेंट का यूज कब कर रहे हैं, क्लीनिंग कैसे कब कर रहे हैं, सैनिटाइजेशन कब कर रहे हैं, ये और उसका यूटिलाइजेशन पीरियड क्या है। इस चीज़ को रिकॉर्ड करने के लिए एक हमारा यूटिलाइजेशन लॉगबुक भी होनी चाहिए, जो कि फ्रेंड्स 21 CFR 211.180 and 211.182 में मेंशन किया हुआ है। फ्रेंड्स ये अक्सर इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से। फ्रेंड्स ये मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर फ्रेंड्स अच्छा लगा तो please like, share and subscribe my channel. Thank you friend.